Hey guys, welcome to the 10th lecture of the chapter Structural Organization in Animals. I am Harishu Kumar और इस लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं Simple Columnar Epithelium tissue के बारे में। तो चलो ये लेक्चर शुरू करते हैं। देखिए, Simple Columnar Epithelium tissue के जो सेल्स होते हैं वो पिलर लाइक होते हैं इन शेप, टॉल होते हैं, लंबे से होते हैं, लंबे लंबे, स्लेंडर होते हैं, दुबले पतले टाइप <laughs> थिन होते हैं, पतले पतले, ठीक है। लंबा और पतला पिलर लाइक शेप होता है Simple Columnar Epithelium tissue के सेल्स का, ठीक है। चलो, elongated nucleus is present at the base of cell. जो न्यूक्लियस होता है, देखो अब सेल कैसा है, वो पिलर लाइक है, इलोंगेटेड है, तो न्यूक्लियस भी किस तरीके से होगा, ऐसे राउंड नहीं होगा, इलोंगेटेड होगा। तो इस तरीके से इलोंगेटेड न्यूक्लियस जो है कहाँ प्रेजेंट रहता है, at the base of cell, cell के बेस पे प्रेजेंट है। ओके, फंक्शन की बात करें तो it help in absorption and secretion, ठीक है, एब्जॉर्प्शन एंड सिक्रीशन में मदद करती है। They are found in stomach, stomach में पाए जाते हैं। स्टमक की जो लाइनिंग होती है Simple Columnar Epithelium tissue की होती है, तो स्टमक और इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं and help in secretion and absorption, ठीक है। अब आप इसको एक ट्रिक की तरह याद कर सकते हो, GIT, gastro intestinal tract में पाए जाते हैं। गैस्ट्रो जो वर्ड है वो रिलेटेड है स्टमक से, और इंटेस्टाइनल मतलब आप समझ गए इंटेस्टाइन की बात हो रही है। दो तरह के इंटेस्टाइन होते हैं, small and large, small and large. तो GIT में आपको गिट में गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में किस तरह की एपिथेलियम की लाइनिंग मिलेगी, तो Simple Columnar Epithelium tissue मिलेगा, उसकी लाइनिंग मिलेगी। काम क्या करते हैं ये टिश्यू, एब्जॉर्प्शन एंड सिक्रीशन में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो आपने यहाँ पे एग्जाम्पल देख लिया, स्टमक और इंटेस्टाइन में पाए जाएंगे। और भी एग्जाम्पल्स देखते हैं। तो moving on to the next slide, examples of simple columnar epithelium tissue. देखो लिवर में आपको देखने को मिलेंगे, लिवर में, बाइल डक्ट में देखने को मिलेंगे। ये रहा हमारा बाइल डक्ट, ठीक है, जो बाइल डक्ट है ना, बाइल डक्ट इसमें आपको देखने को मिलेगा, लिवर में देखने को मिलेगा, यहाँ तक कि यूटेरस के लाइनिंग में भी यही प्रेजेंट होते हैं। यूटेरस में क्या प्रेजेंट होंगे, Simple columnar epithelium tissue. Okay, अब ये जो, अब याद करो प्रीवियस लेक्चर में हम Simple क्यूबॉइडल एपिथेलियम टिश्यू के बारे में पढ़ रहे थे और हमने कुछ मॉडिफिकेशंस देखा था Simple क्यूबॉइडल एपिथेलियम टिश्यू का। Simple क्यूबॉइडल एपिथेलियम टिश्यू ही पढ़ के आया ना अभी हमने। तो अभी Simple Columnar Epithelium tissue के भी कुछ मॉडिफिकेशंस हम देखेंगे।
चलो बढ़ते हैं अगले स्लाइड में, moving on to the next slide. अब हम बात करने जा रहे हैं Simple Columnar Epithelium tissue के मॉडिफिकेशंस की, ठीक है। तो ये हमारा Simple Columnar Epithelium tissue है। इस फिगर को अच्छे से देखो, इसको मैं अच्छे से समझाने वाला हूँ, तो ध्यान से मेरी बातों को अभी सुनिएगा। ये हमारा Simple Columnar Epithelium tissue है, इसमें किसी तरह का मॉडिफिकेशन नहीं है। लेकिन अगर इसमें मॉडिफिकेशन हो गया और आपको ऊपर में ये मॉडिफाइड माइक्रोविलाई दिखने लग गए, माइक्रोविलाई, ठीक है, माइक्रोविलाई, तो याद करो जब भी आपको माइक्रोविलाई कहीं दिखता है किसी एपिथेलियम टिश्यू में, तो उसके लिए जो हम प्रीफिक्स यूज़ करते हैं उसका नाम है ब्रश बॉर्डर। देखो इस चीज़ को अच्छे से देखो, इससे मैं रेफरेंस लूँगा और आपको समझाऊंगा। ये चीज़ मैं आपको पढ़ा के आया हूँ। जहाँ पे आपको माइक्रोविलाई दिख जाए उनका काम क्या है, ब्रश बॉर्डर, और माइक्रोविलाई का फंक्शन क्या होता है, एब्जॉर्प्शन कराना। तो आपको Simple Columnar Epithelium tissue में माइक्रोविलाई नजर आ रहा है, फॉर्मेशन हो गया माइक्रोविलाई का, मॉडिफिकेशन हो गया Simple Columnar Epithelium tissue में। तो अब हम इसका नाम क्या रखेंगे, इसका नाम हम रखेंगे brush bordered simple columnar epithelium tissue. कहाँ पे पाए जाएंगे, गॉल ब्लैडर में। जहाँ पे आपको माइक्रोविलाई दिखे उसके लिए आपको ब्रश बॉर्डर्ड प्रीफिक्स यूज करना है। प्रीफिक्स मतलब पहले लगा देना है, सामने में लगा देना है। तो ये हमारा Simple Columnar Epithelium tissue था, इसमें माइक्रोविलाई का मॉडिफिकेशन हो गया, माइक्रोविलाई का फॉर्मेशन हो गया, तो हमने ब्रश बॉर्डर प्रीफिक्स लगा दिया और अब इस टिश्यू का नाम हो गया brush border simple columnar epithelium tissue. कहाँ देखने को मिलेगा, गॉल ब्लैडर में। अब माइक्रोविलाई है, माइक्रोविलाई क्या कराते हैं, एब्जॉर्प्शन कराते हैं। तो गॉल ब्लैडर में ये जो टिश्यू है हमारा, ये क्या कराएगा, एब्जॉर्प्शन कराएगा। अब Simple Columnar Epithelium tissue में देखो क्या हुआ, म्यूकस सिक्रीटिंग सेल्स जो थे हमारे, मतलब जो हमारा Simple Columnar Epithelium सेल था, ये मॉडिफाई हो गया गॉबलेट सेल्स में। जो हमारा देखो ये Simple Columnar epithelial tissue है ना, मॉडिफाई हो गया गॉबलेट सेल में। गॉबलेट सेल में मॉडिफिकेशन हुआ, गॉबलेट सेल का काम क्या है, म्यूकस सिक्रीटिंग सेल्स होती है ये। तो अब हम क्या करेंगे, देखो ये एक तरह से ग्लैंड की तरह काम कर रहा है, सिक्रीशन कर रहा है, ठीक है। तो ग्लैंड के लिए हम ग्लैंडुलर प्रीफिक्स यूज करते हैं, ठीक है। ये एक नया इंफॉर्मेशन है, इसको ध्यान रखना। ऑलराइट, तो अब हम इस Simple Columnar Epithelium tissue को क्या बुलाएंगे, जब इनमें आपको गॉबलेट सेल्स दिखने लग जाए, इन्हें अब हम बुलाएंगे glandular simple columnar epithelium tissue. कहाँ देखने को मिलेंगे, स्टमक में एंड लार्ज इंटेस्टाइन में। अब ग्लैंड है तो इनका काम होता है सिक्रीशन, तो स्टमक एंड लार्ज इंटेस्टाइन में ये जो ग्लैंडुलर कॉल्यूमिनार एपिथेलियम टिश्यू है, ये क्या कराते हैं, सिक्रीशन कराते हैं। सिक्रीशन में फंक्शन रोल प्ले करते हैं, अपना रोल प्ले करते हैं।
अब Simple Columnar Epithelium tissue में क्या हुआ देखो, मॉडिफिकेशन हुआ और माइक्रोविलाई का फॉर्मेशन हुआ और गॉबलेट सेल का भी फॉर्मेशन हुआ। जो हमारे Simple Columnar Epithelium tissue थे, इनके जो सेल्स थे मॉडिफाई हो गए गॉबलेट सेल्स में और साथ ही साथ माइक्रोविलाई का भी फॉर्मेशन हो गया। तो अब हम क्या बोलेंगे इस टिश्यू को? ग्लैंडुलर, क्योंकि गॉबलेट सेल है, ब्रश बॉर्डर क्योंकि माइक्रोविलाई है, तो glandular brush bordered simple columnar epithelium tissue. अगर आपको प्रीफिक्स लगाना आ गया ना, ये चीज़ अगर आपके दिमाग में रहा तो आराम से आप सारी बातों को समझ जाओगे। ठीक है, अब ये जो टिश्यू है ये आपको स्मॉल इंटेस्टाइन में देखने को मिलेंगे। ठीक है, काम क्या करते हैं इन टिश्यू का, काम क्या होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में? सिक्रीशन, क्योंकि गॉबलेट सेल है एंड माइक्रोविलाई है तो एब्जॉर्प्शन। ठीक, चलिए अब सुनिए, Simple Columnar Epithelium tissue में मॉडिफिकेशन हो गया और आपको यहाँ पे सीलिया दिखने लगे, सीलिया का फॉर्मेशन हुआ। तो अब हम इसे नाम देंगे ciliated simple columnar epithelium tissue. काम क्या होगा? मूवमेंट का। सीलिया है, मोटिलिटी में रोल प्ले करता है, मोटाइल होते हैं। तो सिलिएटेड कॉल्यूमिनार एपिथेलियम टिश्यू आपको देखने को मिलेंगे फैलोपियन ट्यूब में and ependymal epithelium of brain ventricle. CSF fluid जो होता है, सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड, उसका मूवमेंट कराते हैं, यूनिफॉर्म मूवमेंट कराते हैं। एपेंडाइमल एपिथेलियम जो होते हैं वो कहाँ पे? ब्रेन में, याद करो। और फैलोपियन ट्यूब में जो एग का मूवमेंट होता है, ओवरी से यूटेरस तक का, फैलोपियन ट्यूब से ही होता है, फैलोपियन ट्यूब के थ्रू होता है। तो फैलोपियन ट्यूब में ये ciliated simple columnar epithelium tissue present होते हैं, जो कि एग के मूवमेंट में अपना रोल प्ले करते हैं। जो एग जिसको ओवरी से फैलोपियन ट्यूब से होते हुए यूटेरस तक जाना है, ठीक है, ओवरी में, ओवरी से यूटेरस तक जो एग को जाना है। अब देखिए कॉनिकल शेप लाइक क्या हुआ, कॉनिकल शेप लाइक फॉर्मेशन हो गया स्टेरियोसीलिया का। अब हम इसे क्या बुलाएंगे, Simple Columnar Epithelium को स्टेरियोसिलिएटेड, स्टेरियोसिलिएटेड कॉल्यूमिनार एपिथेलियम टिश्यू। कहाँ पे पाए जाते हैं ये? एपिडिडाइमिस में एंड वास डिफरेंस में। ठीक है, चलो तो I hope आपको ये जो मॉडिफिकेशन है ये अच्छे से समझ में आ गया Simple Columnar Epithelium tissue का। ठीक है, अब एक और इसका मॉडिफिकेशन है जिसका नाम है स्यूडोस्ट्रैटिफाइड epithelium. Simple columnar epithelium tissue का एक और मॉडिफिकेशन है, ये थोड़ा डिटेल में हम पढ़ेंगे इसे अगले लेक्चर में, लेक्चर नंबर 11 में। ठीक है, तो अभी के लिए ये जो लेक्चर है होता है यहीं पे समाप्त। इस चीज़ को जो मैंने आपको समझाया ना पूरा, इस चीज़ को, इसको अच्छे से समझिएगा। ये अगर आपको याद है तो ये जो चीज़ है आपने आप फिगर देख के ही आपको समझ में आ जाएगा कि कहाँ स्टेरियोसीलिया है, कहाँ सीलिया है, कहाँ माइक्रोविलाई है, कहाँ गॉबलेट सेल्स है। गॉबलेट सेल, तो उस हिसाब से आप प्रीफिक्स लगा दोगे और आपको पता चल जाएगा किस तरह का एपिथेलियम टिश्यू है, क्या वो ब्रश बॉर्डर्ड है, क्या वो सिलिएटेड है, क्या वो ग्लैंडुलर है, क्या वो स्टेरियोसिलिएटेड है। ठीक, तो यहीं पे ये लेक्चर होता है समाप्त। मिलता हूँ मैं आपसे स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स के अगले लेक्चर में। तब तक के लिए bye, thank you, take care.